Himachal Pradesh में अब चुनाव की तैयारियाँ तेज हो गई है और सभी दल प्रदेश की सत्ता पर काबिज होने का सपना सजोए अपनी पूरी ताकत झोंक रहे हैं। वहीं विपक्ष ने सत्ताधारी BJP को घेरने की रणनीति बना ली है तो BJP कुर्सी बचाने की जुगत में लगी हुई है, क्योंकि प्रदेश में ऐसे बहुत से मुद्दे हैं जिन पर BJP बुरी तरह घिरी हुई है और Congress को उसका फायदा मिल सकता है।
जैसे जैसे समय बीत रहा है, Himachal Pradesh में चुनावों के चलते हलचल तेज हो गई है और हिमाचल की राजनीतिक इतिहास के चलते यहाँ बेहद रोचक मुकाबला है, क्योंकि हिमाचल में हर पाँच साल में सरकार बदलने का इतिहास है। ऐसे में सत्ताधारी पार्टी के सामने अपनी कुर्सी बचाना बड़ी चुनौती बनी हुई है। तो वहीं Congress सत्ता में आने के लिए जी तोड़ मेहनत कर रही है, जिसके लिए पार्टी ने अभी उदयपुर में तीन दिन का Chintan Shivir भी किया, जिसमें कई मुद्दों पर मंथन हुआ, पार्टी की कमियों को दूर करने पर बात हुई। ऐसे में आने वाले समय में होने वाले चुनाव Congress के लिए बेहद अहम है, क्योंकि इन चुनावों से Congress को काफी उम्मीदें हैं। खासकर Chintan Shivir के बाद पार्टी कितना अच्छा प्रदर्शन करती है, इस पर भी सभी का ध्यान रहेगा। ऐसे में Congress ने Chintan Shivir के दौरान हिमाचल चुनावों में BJP को मात देने की रणनीति भी बनाई। साथ ही उन मुद्दों पर भी चर्चा की जिन पर BJP को घेरा जा सकता है। उन सभी मुद्दों में सबसे बड़ा मुद्दा है हिमाचल में अभी हाल में सामने आया पेपर लीक मामला। शिविर के आखिरी दिन Congress के प्रदेश मामलों के प्रभारी राजीव शुक्ला ने इस मामले पर सरकार को घेरने की बात कही। उन्होंने कहा कि हिमाचल में हजारों युवाओं के भविष्य से खिलवाड़ हुआ है। पुलिस की भर्ती का पेपर लीक होने के मामले से मौजूदा सरकार की मंशा साफ जाहिर हो गई। Congress इस मामले पर सरकार को घेरने का क्रम लगातार जारी रखेगी और ये सिलसिला तब तक नहीं रुकेगा जब तक प्रदेश में भर्ती घोटाले का पर्दाफाश ना हो जाए। उन्होंने कहा कि इस मामले की सीबीआई जांच होनी चाहिए। Congress पार्टी प्रयास करेगी कि जो भी घोटाले हुए हैं उन सभी की जांच के मामले आगामी दिनों में उठाए जाएंगे। बता दें कि पेपर लीक मामले को लेकर Congress लगातार सरकार के खिलाफ हल्ला बोल कर रही है। इससे पहले Congress कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन करते हुए पुतला भी फूका था। यानी Congress की रणनीति से साफ है कि इस बार BJP का सत्ता में वापसी करना मुश्किल है। DB Live की रिपोर्ट।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB live, subscribe button को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।